गुड मॉनिंग स्टूडेंड आज हम हिंदी में क्या करेंगे? चार अक्षरों का जोर कल भी हमने चार अक्षरों का जोर ये किया था ना? ढला दल ये भी किये थे इसमें हमने क्या किया था? ल, ल, ल वाले शब्दों को लिया ताकि आपको असानी हो सके और इसमें अब हमने क्या किया है पीछे न वाले शब्द लिये हैं ताकि आपको इसको भी पढ़ने में असानी हो सके कल वाले किये थे ना और आज हमने न वाले शब्द लिये हैं ताकि पढ़ना असान हो सके तो देखो बिटा एक बार क्या है ये अ अ च आचा अच काना कन अच कन फिर से जोड़ के देखो वेटा दो अक्षरों को जोड़ो आचा अच काना कन अच कन तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर अच कन ऐसे ही आगे देखें भग भग वन वन क्या बन गया भग वन भग वन तो हम लिख देंगे भग वन ऐसे ही पला पल टाना टन पल्टन गर गर दाना दन गर दन उपा उप वना वन उपवन उबा उब उबा उब तना टन उब टन वरा बर तना तन बर तन देखो सबके पीछे ना आ आ रहे ना तो पढ़ने में कितना आसान है ये बचा बच पना पन बच पन धड़ा धड काना कन धड़कन टना टन टना टन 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 तो बन गे ना आवारे नई शब्द अचकन भगवन पल्टन गरदन उपवन उप्टन बरतन बचपन धड़कन टन टन तो सब बच्चों ने इन दो दो शब्दों को जोड़के चार शब्द बनाने हैं और यहाँ पे तो बार लिखके देखना है कल भी मैंने बट आपको चार अफशरों का जोड़ करवाया था लेकिन किसी बच्चे ने भी काम करके नहीं दिखाया तो सब बच्चों ने काम करके जरूर दिखाना है